सुस्वागतम। आज हम संस्कृत विषय के संस्कृत भारती भाग चार, कक्षा आठ का पाठ नौ, वीरांगना लक्ष्मीबाई पढ़ेंगे। ये एक गद्य भाग है। इसमें इसको पढ़ने के लिए जैसा कि मैं आपको हर बार बताता हूँ, ये चैप्टर है। इसको पढ़ने के लिए सबसे पहले आपको रफ कॉपी में एक एक पैराग्राफ को उतारना है, संस्कृत की पंक्तियाँ उतारनी है। फिर उसके बाद इसमें जो शब्दार्थ दिए हुए हैं, ये शब्दार्थ हैं, इन शब्दार्थों में से जो कठिन शब्द हैं जिसका अर्थ आपको नहीं आता है, आपको उसके अर्थ उसके नीचे लिख देने हैं। इस प्रकार से ऐसे इसके अर्थ उतार देने हैं, ठीक है। इस तरह से आपको अपनी रफ कॉपी में उतारना है और जिसका कठिन शब्द हो उसके नीचे उसका अर्थ लिख देना है। फिर आपको जब इसका अनुवाद करने की कोशिश करनी है, प्रयास करना है, तब जो अर्थ नीचे दिया हुआ है उसको अर्थ को पढ़ेंगे और जिसमें अर्थ नहीं दिया हुआ है उसको मेन शब्द को पढ़ेंगे, मूल शब्द को पढ़ेंगे। ऐसे जैसे पढ़ते चलेंगे अपने आप अनुवाद आपका होता जाएगा। यह अनुवाद का बहुत आसान तरीका है, ठीक है। आपको पूरा चैप्टर का अर्थ करने के लिए इस तरीके से करना पड़ेगा। तो इसका मैंने पहला दूसरा पैराग्राफ एक उदाहरण के तौर पे आपको लिख के बताया है। तो इस इसको आपको ऐसे उतार लेना है, फिर इसका अनुवाद करना है, तो आपको आसान अनुवाद करना बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। दो अश्वो, दो च अश्वारोहिणौ, दो दो यानी दो, अश्वो यानी घोड़े, दो घोड़े, और च का अर्थ और, दो अश्वारोहिणो दो घुड़सवार, अश्वारोहिणो यानी घुड़सवार, दो घोड़े और दो घुड़सवार। एक बालक एका च बालिका, एक तो बालक और एक बालिका। बालिकाया अश्व तीव्रतरम धावती, बालिकाया यानी बालिका का, इसमें जैसे हमें ध्यान रखना है विभक्ति का भी इसमें ध्यान रखना है। विभक्ति के लिए मैंने जैसे बालिकाया है ना, इसमें बालिका शब्द तो ऐसे के ऐसे ही आएगा, और या जो षष्ठी विभक्ति एक वचन है तो उसका अर्थ होता है का, तो मैंने यहाँ नीचे का लिख दिया, कारक चिन्ह उसका का होता है। तो बालिका का अश्व यानी घोड़ा, तीव्रतरम यानी तेज, धावती यानी दौड़ रहा था, बालिका का घोड़ा तेज दौड़ रहा था। अकस्मात बालक धावत अश्वात पतन पतन्नस्ति, अकस्मात यानी अचानक, बालक ने धावत यानी दौड़ते हुए घोड़े से, अश्वात यानी घोड़े से, पंचमी विभक्ति एक वचन है, घोड़े से पतन्नस्ति यानी गिरने वाला था। अचानक बालक दौड़ते घोड़े से, दौड़ते हुए घोड़े से गिरने वाला था। बालिका त्वरितम तम उत्थाप्यति, बालिका ने त्वरितम यानी शीघ्रता से, तम यानी उसको, उत्थाप्यति यानी उठाती है, बालिका उसको शीघ्रता से उठाती है। निजाशवे उपवेश्यति और अपने घोड़े पर, निजाशवे अपने घोड़े पर, उपवेश्यति यानी बिठाती है। इसके बाद गृहम च प्रत्यावर्तते, गृहम यानी और, गृहम यानी घर, प्रत्यावर्तती यानी लौटाती है, लौट लौट के आती है। सेयम, इसका संधि विच्छेद होगा साधन इयम यानी वह यह, वही यह, आसीत का मतलब थी वीर बालिका मनु, वही जो बालिका थी वो वीर बालिका वो कौन थी? मनु थी। मोरोपंत तांबे महोदय से कन्या, मोरोपंत तांबे महोदय की कन्या, किसकी कन्या थी वो? मोरोपंत तांबे महोदय की। पश्चात सेव झांसी राज्ञी वीरांगना लक्ष्मीबाई इति नामना प्रसिद्धा अभवत। पश्चात बाद में, सेव साधन इव, साधन एव, इसका अर्थ हो गया वही, झांसी की रानी वीरांगना लक्ष्मीबाई, इति यानी इस, नामना यानी नाम से, प्रसिद्धा अभवत प्रसिद्ध हुई, इस नाम से वो प्रसिद्ध हुई। स च बालक आसीत पेशवा बाजीरावस्य पुत्र नाना साहब। और च का मतलब और, स यानी वह, बालक, आसीत का मतलब था पेशवा बाजीराव का पुत्र नाना साहब, और वह बालक जो था वो पेशवा बाजीराव का पुत्र नाना साहब था। मनु नाना साहबस्य भगिनी आत्मीया आसीत। मनु जो थी, मनु किसका नाम था? रानी लक्ष्मीबाई का बचपन का नाम। तो मनु नाना साहब के बहन के समान, आत्मीया यानी अपनी, आसीत का मतलब थी। जो मनु जो थी यानी लक्ष्मीबाई नाना साहब की बहन के समान, अपनी खुद खुद की बहन के समान थी। यह आपका पैराग्राफ पूरा हो गया। इसी तरीके से आपको अगले जो पैराग्राफ हम पढ़ेंगे उसको भी इसी तरह से बनाना है, इसी तरह से बनाकर पढ़ना है, ठीक है। ये आपके शुरू के दो पैराग्राफ कंप्लीट हो गए। अब थर्ड पैराग्राफ से हम इसको पढ़ेंगे।
1835 ईस्वीय वर्षे वाराणस्यां जाता जाता मनु शैशवे मातृविहीना अभवत्। सन 1835 ईस्वी में, सन 1835 ईस्वी में वाराणसी में मनु शेषवे यानी बचपन में ही मातृविहीना मतलब माता से विहीन, अब अभवत का मतलब हो गई, मतलब उसकी माता जी का देहांत हो गया। मोरोपंत मोरोपंत ताम आदाय पेशवा बाजीराव रावम निक्षा बिठुरम आगत। मोरोपंत तांबे जो थे उनके पिताजी, वो ताम यानी उनको, उसको आदाय मतलब लाकर, इसमें ल्य प्रत्यय उसमें कर अर्थ होता है, आदाय यानी लाकर, पेशवा बाजीराव के निक्षा का मतलब पास, अव्यय शब्द है। बिठुरम द्वितीय एक वचन है, यानी बिठुर जगह का नाम है, वहाँ आगता यानी आ गए। बाजीरावस्य पुत्रभ्याम पुत्राभ्याम सह बाल्ये मनु अपि कुंत कृपाण चालनम भुषुंडी प्रयोगम च शिक्षितवती। बाजीराव के पुत्रों के साथ, पेशवा बाजीराव जो थे उनके पुत्रों के साथ बाल्य यानी बचपन में मनु, मनु का मतलब लक्ष्मीबाई, रानी लक्ष्मीबाई का बचपन का नाम है मनु, अपि यानी भी, कुंत कृपाण चालनम यानी तलवा भाला और तलवार चलाना, च यानी और, भुषुंडी प्रयोगम अर्थात भुषुंडी का अर्थ क्या है, बंदूक चलाना, शिक्षितवती का मतलब सीखा, यानी बाजीराव के पुत्रों के साथ बचपन में ही मनु ने भी तलवार और भाला चलाना तथा बंदूक का प्रयोग सीखा। युवत्याः मन्वः झांसी नरेशेन गंगाधर रावेण सह विवाह अभवत्। युवती मनु का झांसी नरेश के साथ विवाह, झांसी नरेश कौन था, गंगाधर राव के साथ विवाह हुआ। मतलब जो युवती मनु थी उसका झांसी का जो नरेश थे गंगाधर राव, उनके साथ उनका विवाह हुआ, यानी उनके पति का नाम क्या था, गंगाधर राव। इदानीं मनु झांसी राज्यस्य राज्ञी लक्ष्मीबाई संजाता। अब मनु जो है वो झांसी राज्य की रानी, राज्ञी यानी रानी, लक्ष्मीबाई संजाता यानी बन गई। पहले उसका नाम मनु था और गंगाधर राव के साथ विवाह करने के बाद, झांसी राज्य की रानी बनने के बाद उनका नाम लक्ष्मीबाई हो गया। राज्ञी भूत्वापि सा स्वयं स्वयं अस्त्र शस्त्रादि चालनं शारीरिकं व्यायामं च करोति स्म। रानी भूत्वापि यानी होकर भी, भूत्वा धन अपि यानी होकर भी, सा यानी वह, स्वयं यानी खुद, अस्त्र शस्त्र चलाने और शारीरिक व्यायाम करती थी। अस्त्र शस्त्र चलाना और शारीरिक व्यायाम करती थी, यानी वो रानी बनकर भी खुद ही अस्त्र शस्त्र चलाने का और शारीरिक व्यायाम का कार्य करती थी। धार्मिक ग्रंथानाम अध्ययनं दान पुण्ये च तस्या दैनिकं कार्यम आसीत्। धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन और दान पुण्य में तस्य यानी उस, उसका दैनिक कार्य था, उसका रोजाना का काम था। अगला पैराग्राफ, यथा लक्ष्मीबाई महोदया एक पुत्र जात। यथा कालम समय के अनुसार लक्ष्मीबाई महोदय के एक पुत्र जात का मतलब पैदा हुआ, परंतु मासत्रयेण एव सह दिवं गत। परंतु मासत्रयेण, मास का मतलब महीना, त्रयेण यानी तीसरे महीने, तीन महीने में ही, एव का मतलब ही, स दिवं गत वह मर गया। राजा झांसी सिंहासनस्य कृते दामोदर राव गंगाधर राव इत्याख्यं बालके दत्तक पुत्र रूपेण स्वीकृतवान। जब उनका खुद का पुत्र मर गया तीन महीने में ही, तब झांसी सिंहासन के लिए, कृत्य का अर्थ के लिए, दामोदर राव, दामोदर राव जो थे, दामोदर राव गंगाधर राव जो इत्याख्यम इस नाम से जो बालक है उसको दत्तक पुत्र के रूप में उन्होंने स्वीकार कर लिया। मतलब एक पुत्र उन्होंने गोद लिया जिसका नाम क्या था, दामोदर राव, है ना, दामोदर राव गंगाधर राव। परंतु कतिपय दिनांतरम महाराज गंगाधर राव एव दिवं गत। परंतु कतिपय आदिनांतरम मतलब कुछ ही दिनों के बाद महाराज गंगाधर राव ही मर गए।
मतलब वो महाराज जो थे उनके पति वो भी मर गए। केवलम अष्टादश वर्षे वयसि लक्ष्मीबाई पुत्रस्य पत्युश्च वियोगेन अत्यंतम मर्माहता अभवत्। केवल 18 वर्ष की उम्र में, केवल 18 वर्ष की उम्र में लक्ष्मीबाई के पुत्र और पति के वियोग से वो अत्यंत दुखी हो गई। मतलब दोनों का ही उनको वियोग हो गया, दोनों ही उनके पति और पुत्र दोनों ही मर गए और उससे वो बहुत दुखी हो गई। तदानीं दुष्टा आंग्ल शासका तस्या दत्तक पुत्रम उत्तराधिकारेण रूपेण मान्यतां च प्रदत्तवन्तः। उस समय दुष्ट अंग्रेजी शासक, अंग्रेज जो शासक थे, तस्या दत्तक पुत्रम, उनके जो दत्तक पुत्र को उत्तराधिकारी के रूप में मान्यता नहीं दे, नहीं दी। अंग्रेजी शासकों ने उनका जो दत्तक पुत्र था उसको उत्तराधिकार के रूप, उत्तर, उत्तराधिकारी के रूप में मान्यता नहीं दी। उत्तराधिकारिण अभावस्य छलेन ते झांसी राज्यम स्वशासनाधीनम अकुर्वन्। और उत्तराधिकारी के अभाव के छल से उन्होंने झांसी राज, राज्य पर स्वशासनाधीनम अपना शासन, अपने शासन के अधीन अकुर्वन का मतलब कर लिया। ठीक है, अगला पैराग्राफ अंतिम। एतद् वर्ष, एतत् वर्षमासीत्, यह वर्ष था अठारह सौ सत्तावन ईस्वीयम, अठारह सौ सत्तावन का वर्ष। अठारह सौ सत्तावन का वर्ष कौन सा था उस समय? भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का। ठीक है, आंग्ल शासकान विरुध्य भारते सर्वप्रथम स्वतंत्रता संग्राम आरब्ध। अंग्रेजी शासन के विरुद्ध भारत में सर्वप्रथम स्वतंत्रता संग्राम प्रारंभ हुआ। इसमें अंग्रेजी, आंग्ल शासकान का मतलब द्वितीय बहुवचन है और भारत में सप्तमी एक वचन है।
झांसी राज्यस्य स्वतंत्रतायै स्वतंत्रतायै राज्ञी लक्ष्मीबाई नाना साहब तात्या टोपे बाबू कुंवर सिंह आदिभिः सह मिलित्वा आङ्ग्लसैनिकैः सह साक्षात् युद्धम् अकरोत्। झांसी राज्य की स्वतंत्रता के लिए, ये चतुर्थी विभक्ति एक वचन है ना, स्वतंत्रता के लिए रानी लक्ष्मीबाई, नाना साहब, तात्या टोपे, बाबू कुंवर सिंह आदि के साथ मिलकर, सह का मतलब के साथ, मिलित्वा इसमें कत्वा प्रत्यय यानी करके, मिल करके अंग्रेजी शासन के साथ साक्षात युद्ध किया, सामने आमने सामने युद्ध किया। युद्ध क्षेत्रे अश्वारूढ़ाय तस्याः वीरत्वं दृष्ट्वा शत्रुसैनिकाः अपि आश्चर्यचकिता अभवन्। युद्ध क्षेत्र में घोड़े पे सवार, घुड़सवार, तस्या यानी उसकी वीरता को दृष्ट्वा यानी देखकर शत्रु सैनिक भी, अपि का मतलब भी, आश्चर्यचकित हो गए। पुरुष वेशेन सा यदा अश्वपृष्ठात् खड्गं चालयति स्म। पुरुष के वेश में, सा यानी वह, यदा यानी जब, अश्वपृष्ठात् यानी घोड़े की पृष्ठात यानी पीठ पर, खड्गम चालयति स्म तलवार चलाती थी। तदा कदली वृक्षाः इव वीरा योद्धार युद्धे कर्तिता मृता च भवन्ति स्म। तब, तदा यानी तब, कदली वृक्ष यानी केले के पेड़ के, इव का अर्थ के समान, केले के पेड़ के समान वीर और योद्धा युद्ध में काटे, काटती थी और मारती थी। ठीक है, इसके बाद अंतिम पैराग्राफ है इसमें। मातृभूमि रक्षायै जीवनस्य अंतिमं क्षणं यावत् युद्ध्वा लक्ष्मीबाई वीरगतिं लब्धवती। मातृभूमि की रक्षा के लिए जीवन के अंतिम जीवन के अंतिम क्षण में जब तक युद्ध हुआ, जहाँ तक युद्ध करके लक्ष्मीबाई वीर गति को प्राप्त हो गई। अब मातृभूमि की रक्षा के लिए जीवन के अंतिम क्षण तक उस युद्ध कर कर लक्ष्मीबाई वीर गति को प्राप्त हुई।
सेयं वीरांगना जन्मभूमे गौरवाय एव इतिहासस्य पृष्ठेषु सर्वथा अमरा अभवत्। वही वीरांगना जन्मभूमि के गौरव के लिए ही इतिहास के पन्नों में, पृष्ठेषु यानी पन्नों में, सर्वथा यानी हमेशा अमर हो गई। सामान्यतः पुरुषा एव रणक्षेत्रे वीरत्वं प्रदर्शयन्ति। सामान्य रूप से हमारे जो इतिहास है उसमें पुरुष ही रण क्षेत्र यानी युद्ध क्षेत्र में वीरत्व का प्रदर्शन करते हैं। किंतु लक्ष्मीबाई एतत् साधितवती यत् भारतभूमे सेवायै सम्मानाय च स्त्रियोऽपि कथमपि पृष्ठे न भवन्ति। किंतु लक्ष्मीबाई ने यह साधितवती, ये साबित किया, ये सिद्ध किया, यत कि मातृभूमि की सेवा के लिए और सम्मान के लिए स्त्रियाँ भी कथमपि पृष्ठे न भवति, भवन्ति, यानी कैसे भी पृष्ठे का मतलब पीछे नहीं रहती है। इतिहासे कदाचिदेव एतादृश्या वीरांगनाया आविर्भाव भवति। इतिहास में कभी कभी ऐसी, कभी कभी ही ऐसी वीरांगनाएँ का जन्म होता है। इतिहास में कब यदा कदा कभी कभी ही ऐसी वीरांगनाओं का जन्म होता है। ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया। यह आपके शब्दार्थ हैं जो आपको शब्दार्थ उसमें देखकर लिखने हैं। तरीका मैंने बताया अनुवाद करने का, आपको वैसे ही करना है जैसे मैंने उदाहरण बताया था। ये सारे शब्दार्थ हैं, इसमें कुछ ये संधियाँ दी हुई है, यह आपको मैंने अनुवाद करा ही दिया। इसमें कुछ समास भी दिए हुए हैं। इसमें क्त्वा और ल्यप प्रत्यय के बारे में बताया गया है। पहले बात तो आप ये समझिए प्रत्यय होता क्या है। प्रत्यय जैसे मैंने उपसर्ग की परिभाषा बताई थी, इसी प्रकार प्रत्यय की परिभाषा है कि ऐसे शब्दांश जो किसी शब्द या धातु के पीछे जुड़ते हैं, ऐसे शब्दांश, शब्दों के अंश जो किसी शब्द या धातु के पीछे जुड़कर उसका अर्थ परिवर्तन कर देते हैं, वो प्रत्यय कहलाते हैं। ये साधारण प्रत्यय की परिभाषा है। और इसमें प्रत्यय में जो दो प्रत्यय आपको पढ़ना है वो है पहला क्त्वा, दूसरा ल्यप।
यदि एक कर्ता की दो क्रियाएं हो तो पूर्वकालिक यानी पहले घटने वाली क्रिया के लिए धातु में क्त्वा प्रत्यय जोड़ा जाता है। इसकी परिभाषा क्या है? यदि कर्ता में दो क्रियाएं हो और उसमें जो पहले घटने वाली क्रिया है उसके आगे धातु में क्या जोड़ा जाता है? प्रत्यय, क्त्वा प्रत्यय जोड़ा जाता है। किंतु यदि धातु से पहले प्र, वी आदि कोई उपसर्ग आ रहा हो तो क्त्वा के स्थान पर ल्यप प्रत्यय जोड़ा जाता है। मतलब इन दोनों में एक छोटा सा अंतर है। दोनों प्रत्यय एक ही जगह, दो क्रियाएं, दो क्रियाएं एक ही कर्ता की दो क्रियाएं, जिसमें पहले घटने वाली क्रिया में इस इन प्रत्ययों का प्रयोग किया जाता है। यदि उन क्रियाओं में कोई आगे उपसर्ग नहीं है तो क्त्वा का प्रयोग होगा, और आगे उपसर्ग लगा हुआ है तो फिर ल्यप प्रत्यय का प्रयोग होगा। जैसे एग्जाम्पल देखो, भूधन क्त्वा, तो भू भू धातु में आपके कोई उपसर्ग नहीं लग रहा आगे तो क्त्वा प्रत्यय का प्रयोग हुआ और ये बना भूत्वा। दृश्य धन क्त्वा, तो दृष्टवा, ठीक है। ऐसे ल्यप प्रत्यय में मैंने बताया था आगे धातु के पहले क्या होगा? उपसर्ग होगा। अनु उपसर्ग भू धातु धन ल्यप प्रत्यय, तो अनु भू और ल्यप का क्या शेष रहता है? य, तो अनुभूय। वी उपसर्ग रुद धातु ल्यप प्रत्यय, वी उपसर्ग का वी पूरा, रुद पूरा आएगा और ल्यप का ये आएगा, तो विरुद्ध। ठीक है। क्त्वा ल्यप प्रत्यय वाले जो शब्द होते हैं वो अव्यय शब्द होते हैं, यानी अव्यय शब्द के रूप में इसको प्रयोग करते हैं। ऐसा आ, आपको इसका वाक्य में प्रयोग करके भी यहाँ बताया गया है। इसका अर्थ करके होता है, ठीक है। या कुछ इसके उदाहरण भी दिए हुए हैं, इधर लेफ्ट साइड में क्त्वा के, राइट में लेफ्ट के। इसके बाद आपको अभ्यास प्रश्न है। अभ्यास प्रश्न में मैंने आपको बताया, मैं केवल इसमें आपको प्रश्न के बारे में समझा देता हूँ। उत्तर जो है आपको खुद को इसी बुक में भरना है। बुक में आगे की साइड आपको ये खाली जगह है, यहाँ पर उत्तर लिखना है पेंसिल से, पेन से कोई नहीं लिखेगा, पेंसिल से लिखना है। लिखने के बाद इसके नीचे मैंने इसका आंसर की भी दी हुई है, उत्तर माला भी दी हुई है, आपको उत्तर माला से उसका आंसर चेक करना है, ठीक है। चेक करने के बाद जो गलत जाए उसको आपको सही मिटा के सही करना है। फिर जब पूरा सही हो जाए, आपने अपनी मर्जी से पूरा लिख के चेक कर लें, तब फिर उसे फेयर कॉपी में उतारना है संस्कृत की में, ठीक है ना।
तो पहला क्वेश्चन है, संस्कृत में उत्तर दो, उत्तर दें। मैंने आपको बताया हुआ है, इसका बिल्कुल आसान तरीका है। आप जो भी सेंटेंस पढ़ोगे उसका हिंदी अर्थ करने की कोशिश करो, जैसे आप हिंदी अर्थ करोगे आपको अपने आप उसका आंसर आ जाएगा। और यदि नहीं भी आता है तो आप फिर उस बुक में से उसको देख, चैप्टर में से देख सकते हो। जैसे पहला, लक्ष्मीबाई महोदया बाल्यकालस्य नाम किम अस्ति आसीत्। तो लक्ष्मीबाई महोदय के बाल्यकाल का नाम क्या था? किम का मतलब क्या, आसीत का मतलब था। तो अब जैसे हमने हिंदी की अपने आप आंसर आएगा। लक्ष्मीबाई का बचपन का नाम क्या था? तो मनु। तो हमें आंसर क्या लिखना है? मनु। अब हम इसे पूरे सेंटेंस में सेट कर भी सेट कर सकते हैं और एक शब्द में आंसर देना हो तो एक शब्द में भी दे सकते हैं मनु। और यदि पूरे पूरा आंसर देना है तो हम किम हटा के उसकी जगह पे मनु लिख देंगे, बाकी पूरा वैसा का वैसा आ जाएगा। ठीक है, इस तरह से इस क्वेश्चन को करना है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, उपयुक्त शब्द चुनकर वाक्यों को पूरा करो। जैसे इधर पीछे की साइड आपको तीन तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, इन तीनों ऑप्शन में से जो सही ऑप्शन है उसको आपको लिखना है। ठीक है, ये वैसे आपको चैप्टर में भी मिल जाएंगे और आप हिंदी अर्थ करके और विभक्तियों के ज्ञान के आधार पर भी इसको भर सकते हैं। आप ये लगातार प्रैक्टिस करेंगे तो आपको अपने आप आता जाएगा सब। अगला है, निम्नलिखित विग्रहों के समस्त पद लिखें। इसमें क्या है, समास विग्रह दिया हुआ है, विग्रह दिया हुआ है और हमें उसका समस्त पद लिखना है। इसको मिलाकर उसको एक शब्द में क्या बोलेंगे, एक पद क्या बोलेंगे उसको, है ना। जैसे पहला इसमें दिया हुआ है वीरा चेयम अंगना, तो इस पूरे का समस्त पद होगा वीरांगना। क्या हो जाएगा इसका? वीरांगना। मैंने ऊपर बताया था, ऊपर भी कुछ उदाहरण दिए हुए हैं। तो इसमें ये जो उदाहरण दिए हुए हैं इसमें देखो कोमा लगा हुआ है, हर एक जहाँ कोमा लगा हुआ है यानी वो पूरा एक है, एक विग्रह है। और हर एक विग्रह का आंसर उसके, उसका समस्त पद उसके सामने लिखना है, अगले का अगली लाइन में लिखना है। ठीक है, अगला है निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखें। ये शब्दार्थ है, ये आपको शब्दार्थ में मिल जाएंगे। फिर क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, दिए गए धातुओं के उचित क्तवतु प्रत्यांत रूप से रिक्त स्थान की पूर्ति करें। यहाँ क्तवतु प्रत्यय लगाकर और उसकी धातुएं जो है, ये धातुएं पीछे दी हुई है, इस धातुओं में क्तवतु प्रत्यय लगाकर, जैसे पुल्लिंग है तो पुल्लिंग का लगेगा, स्त्रीलिंग है तो स्त्रीलिंग का लगेगा। जैसे पुल्लिंग में लगता है वान और स्त्रीलिंग में लगता है वती, और नपुंसकलिंग में वत। तो इस तरह से इसका प्रयोग करना है। लेकिन ये क्वेश्चन बुक में ही भरना है, इसे फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन को कॉपी में नहीं करना है, ठीक है। सिक्स नंबर के क्वेश्चन में दिए गए धातुओं में आवश्यकता अनुसार कत्वा या लप प्रत्यय का प्रयोग करना है। तो देखो मैंने आपको अभी बताया था, जिसमें केवल अकेली धातु दी हुई है उसमें कत्वा का प्रयोग होगा, और प्रयोग कत्वा उसमें जुड़कर क्या बनेगा वो लिखना है आपको। जैसे पहला भू, भू के साथ कत्वा जुड़ेगा, ल्यप नहीं जुड़ेगा, तो भूधन कत्वा इक्वल टू बराबर भूत्वा, इस तरह से। अब जैसे अगला है अधि उपसर्ग क्री धातु धन, अब इसमें कत्वा नहीं जुड़ेगा, ल्यप जुड़ेगा क्योंकि इसमें उपसर्ग आ गया, तो ल्यप, तो अधि क्री है ना, और ल्यप जुड़ के कृत्य, इस तरह से इसका रूप बन जाएगा। उदाहरण भी दिया हुआ है। सेवन्थ क्वेश्चन है संस्कृत में अनुवाद करें, इनका हमें संस्कृत में अनुवाद करना है। इस तरह से आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। इसकी ये उत्तरमाला दी हुई है पूरी, ये सारे आंसर इसमें मिल जाएंगे आपको। ये उत्तरमाला में आपको लक्ष्मीबाई चैप्टर के सारे आंसर मिल जाएंगे, ठीक है। इस तरह से आप इसको चेक भी कर सकते हैं बाद में, और फिर फेयर कॉपी में करना है। इसमें क्वेश्चन नंबर फाइव मैंने बताया कॉपी में नहीं करना है, उसको कॉपी में नहीं करना है, ठीक है। और हमेशा की तरह जब मैं आपको जैसा बताता हूँ कि आपको सबसे पहले एक एक चैप्टर के बारे में पढ़ना है, एक एक पैराग्राफ उतारना है, पैराग्राफ उतार के आपको उसका हिंदी अनुवाद करने की कोशिश करना है, नीचे कठिन शब्द लिखकर। जब पूरा अनुवाद हो जाए, उसको ज़रूरी नहीं है एक बार, दो एक बार, दो तीन बार तक हम उसे पढ़ सकते हैं। फिर उसके बाद उसके क्वेश्चन आंसर करने की कोशिश करना है, फिर उनको चेक करना है, फिर उसको फेयर कॉपी में उतारना है, फिर याद करना है। ऐसा करेंगे हमें पूरा चैप्टर अच्छी तरह से याद हो जाएगा। धन्यवाद।